Hello friends, मैं संतोष कुमार Digital Kstar में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि एफिलिएट मार्केटिंग के लिए कौन सा वेबसाइट बेस्ट है, अमेज़न या flipkart. किस वेबसाइट पे आप ज़्यादा कमीशन अर्न कर पाएंगे, अमेज़न पे या flipkart पे। किस वेबसाइट पे अकाउंट ओपन करना इजी होता है एंड किस पे डिफ़िकल्ट, इसको डिटेल में समझने के लिए फ्रेंड्स आप इस वीडियो को कंप्लीट वॉच कीजिए। तो बिना टाइम वेस्ट किए चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
Let the darkness take control.
तो फ्रेंड्स चलिए सबसे पहले समझते हैं कि किस वेबसाइट पे एफिलिएट मार्केटिंग करिएगा तो आपको ज़्यादा कमीशन अर्न होगा और किस वेबसाइट पे कम अर्न होगा। फ्रेंड्स ये देखिए flipkart affiliate program का कमीशन पेज है। यहाँ पे देखिए कैटेगरी, प्रोडक्ट्स का कैटेगरी दिया गया है और यहाँ पे आप कितना परसेंट कमीशन अर्न कर पाएंगे एफिलिएट मार्केटिंग के थ्रू, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले ग्रोसरी प्रोडक्ट, अगर आप flipkart पे ग्रोसरी प्रोडक्ट को एफिलिएट करिएगा तो आपको 18% कमीशन मिलेगा। वहीं पे यदि आप अमेजॉन वेबसाइट पे ग्रोसरी प्रोडक्ट का एफिलिएट मार्केटिंग करिएगा तो आपको 8% कमीशन मिलेगा। That means flipkart से 10% कम कमीशन आपको अमेजॉन पे मिलता है ग्रोसरी प्रोडक्ट पे। उसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट प्रोडक्ट देखते हैं। तो उसके बाद है बुक्स एंड जनरल मर्चेंडाइज, ठीक है। तो आपको इस प्रोडक्ट पे 15% कमीशन मिलता है। वहीं पे अमेजॉन पे आपको बुक्स पे देखिए 5% कमीशन मिलता है। That means 10% commission कम मिलता है। बुक्स के बाद फ्रेंड जो नेक्स्ट प्रोडक्ट कैटेगरी है वो है home decor, home furnishing, home improvement. इस तरह के प्रोडक्ट का एफिलिएट मार्केटिंग यदि आप flipkart पे करते हैं तो आपको 15% का कमीशन मिलता है। वहीं पे आपको अमेजॉन पे बहुत ही कम कमीशन मिलता है, 6% कमीशन आपको मिलता है। That means 9% come commission मिलता है आपको अमेजॉन पे। उसके बाद फ्रेंड्स जो नेक्स्ट प्रोडक्ट है वो है फर्नीचर का। फ्रेंड्स अगर आप flipkart पे फर्नीचर के प्रोडक्ट्स को एफिलिएट मार्केटिंग करिएगा तो आपको 10% कमीशन मिलता है। वहीं पे आपको अमेजॉन पे आपको 9% कमीशन मिलता है। That means 1% कम मिल रहा है। उसके बाद फ्रेंड्स देखिए इलेक्ट्रॉनिक्स पे आपको यहाँ पे फाइव परसेंट मिलेगा तो अमेजोन पे आपको फोर परसेंट मिलेगा। फैशन एंड लाइफ स्टाइल पे आपको फोर परसेंट मिल रहा है तो उधर भी आपको फोर परसेंट ही मिलेगा। एंड फ्रेंड्स, बहुत सारे ऐसे प्रोडक्ट है अमेजोन पे जहाँ पे आपको एक फिक्स परसेंट मिलता है कमीशन, और कुछ ऐसे प्रोडक्ट्स है जिस प्रोडक्ट्स को यदि आप एफिलिएट करिएगा तो आपको एक रुपीज़ भी एफिलिएट कमीशन नहीं मिलेगा। वहीं पे आप अगर flipkart पे affiliate marketing करिएगा किसी भी प्रोडक्ट का तो उसका कमीशन आपको मिलेगा ही मिलेगा। ऐसा एक भी प्रोडक्ट नहीं है जिसका कमीशन आपको नहीं मिलेगा। That means friends, अगर ओवरऑल कहा जाए तो Flipkart is the best affiliate marketing program compare to Amazon. तो फ्रेंड्स, मैं आपको रेकमेंड करूंगा कि जब भी आप एफिलिएट मार्केटिंग कीजिएगा तो आप flipkart पे ही कीजिएगा, क्योंकि आपको इस पे ज़्यादा से ज़्यादा कमीशन अर्न करने को मिलेगा। बट इसमें एक प्रॉब्लम है कि अमेजॉन पे आप तुरंत इसका अकाउंट ओपन कर सकते हैं, बट flipkart पे affiliate program का अकाउंट ओपन करना थोड़ा लंबा प्रोसेस होता है, उस पर जल्दी अकाउंट ओपन नहीं हो पाता है, इसलिए लोग अमेजॉन पे ज़्यादा शिफ्ट हो जा रहे हैं। उसके बाद फ्रेंड्स, आप अमेजॉन के प्रोडक्ट्स लिंक को कहीं पर भी शेयर नहीं कर सकते हैं। अगर आप अमेजॉन पे affiliate marketing करते हैं तो आपके पास या तो वेबसाइट होना चाहिए या मोबाइल एप्लीकेशन होना चाहिए, तो ही आप अमेजॉन पे affiliate marketing कर पाइएगा। वहीं आप flipkart पे यदि affiliate marketing करते हैं तो आप कहीं पर भी लिंक शेयर कर सकते हैं, चाहे मैसेज हो, व्हाट्सएप हो, ईमेल हो, कहीं पर भी आप प्रोडक्ट्स का लिंक शेयर कर सकते हैं। और फ्रेंड्स, अमेजोन का एक प्लस पॉइंट ये है कि अमेज़ॉन पे बहुत सारे प्रोडक्ट्स मिल जाएंगे, वहीं पे आपको flipkart पे बहुत कम ही प्रोडक्ट मिलेगा कंपेयर टू अमेज़ॉन। और जैसे कि मैंने आपको बताया है कि कमीशन flipkart पे ज़्यादा मिलता है और अमेज़ॉन पे बहुत ही कम मिलता है। अगर आप flipkart पे सिक्स मंथ में तीन सेल्स कंप्लीट नहीं करेंगे तो आपके एफिलिएट अकाउंट को सस्पेंड कर दिया जाएगा। फ्रेंड्स, अमेजॉन पे भी सेम प्रोसेस है, अगर आप सिक्स मंथ्स में थ्री सेल्स कंप्लीट नहीं करेंगे तो आपके अकाउंट को सस्पेंड कर दिया जाएगा। इसमें एक निगेटिव पॉइंट ये है flipkart का कि आप फिर से अगर अकाउंट क्रिएट करेंगे affiliate program का तो फिर से उतना ही लंबा प्रोसेस आपको करना पड़ेगा। वहीं अमेजॉन पे आप तुरंत affiliate account create कर पाएंगे।
तो फ्रेंड्स आई होप कि सारा इन्फॉर्मेशन आपको समझ में आया होगा। तभी आपको कोई भी डाउट है तो आप comment करके पूछ सकते हैं, नहीं तो डायरेक्ट whatsapp पे मैसेज करके हमसे पूछ सकते हैं। जो भी आपका डाउट होगा उसका लाइव ट्रेनिंग देखो, मैं आपको सॉल्व कर दूंगा। तो फ्रेंड्स अगर ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए और कुछ सीखने को मिला तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि कोई और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस मैं बनाऊँ तो आपको उसका नोटिफिकेशन पहुँच जाए और आप भी वो नॉलेज गेन कर पाओ। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बेस्ट ऑफ लक।